Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम समय एवं कार्य, टाइम एवं वर्क के प्रश्नों को हल करना सीखेंगे, तो इसीलिए वीडियो को अंत तक देखते रहें। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। एक व्यक्ति किसी कार्य को पंद्रह दिन में कर सकता है, तो दस दिन में वह कितना हिस्सा काम कर पाएगा? ठीक है, देखिए क्या बोल रहा है, एक व्यक्ति किसी कार्य को पंद्रह दिन में पूर्ण करता है, ठीक है, तो दस दिन में वह कार्य का कितना हिस्सा पूर्ण कर पाएगा? ठीक है, तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। देखिए, व्यक्ति का पंद्रह दिन का कार्य बराबर, देखिए एक मान लेते हैं, कार्य बराबर एक मान लेते हैं। यहाँ बोल रहा है एक व्यक्ति किसी कार्य को, तो कार्य बराबर एक मान लेते हैं। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, इसके बाद निकालते हैं व्यक्ति का पंद्रह दिन में एक कार्य को पूर्ण करता है, तो व्यक्ति का एक दिन का कार्य बराबर क्या हो जाएगा, एक बटे पंद्रह। ठीक है, देखिए पंद्रह दिन का कितना था, एक, तो एक दिन का इधर पंद्रह को लाएंगे तो कितना हो जाएगा, एक बटे पंद्रह। ठीक है, एक बटे पंद्रह एक दिन का कार्य हो गया। तो व्यक्ति का दस दिन का निकालना है, दस दिन में वह कार्य का कितना हिस्सा पूर्ण कर पाएगा ये ज्ञात करना है। ठीक है, तो व्यक्ति का दस दिन का दिन का कार्य बराबर क्या हो जाएगा, एक बटे पंद्रह, ये एक दिन का हो गया, उसमें दस का गुणा कर देते हैं। ठीक है, अब देखिए इसको पाँच से काटते हैं, कितनी बार कटेगा, पाँच तिया पंद्रह और पाँच दूनी दस। ठीक है, तो क्या आ जाएगा, दो बटे तीन। ठीक है, दो बटे तीन इसका आंसर हो जाएगा। मतलब क्या है, वो दस दिन में कार्य का दो बटे तीन हिस्सा पूर्ण कर पाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, बीस व्यक्ति मिलकर किसी कार्य को तीस दिन में पूरा करते हैं, तो चालीस व्यक्ति कितने दिनों में उस कार्य को पूर्ण कर सकते हैं? ठीक है, तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ पर सूत्र लगाते हैं, एम वन मतलब मजदूर वन गुणा दिन डी वन बराबर क्या हो जाएगा, एम टू गुणा डी टू, मजदूर गुणा दिन। ठीक है, एम वन मतलब कितना है, बीस व्यक्ति कितने दिन में कार्य करते हैं, तीस दिन में करते हैं। ठीक है, तो एम वन बराबर कितना हो गया, बीस हो गया, गुणा डी वन बराबर कितना हो गया, तीस दिन हो गया।
बराबर। अब दूसरी तरफ कितने व्यक्ति हैं, चालीस व्यक्ति हैं। मजदूर एम टू बराबर कितना हो गया, चालीस, ठीक है। और कितने दिन में पूर्ण करते हैं ये डी टू ज्ञात करना है। देखिए डी टू का मान निकालना है तो इसका इधर पक्षांतरण करते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, बीस गुणा तीस, ये गुणे में है तो इधर आएगा बटे में, बराबर डी टू, ठीक है। इसको बीस से काटते हैं, बीस दूनी चालीस, इस दो से तीस को काटते हैं, कितनी बार कटेगा, पंद्रह बार कटेगा। तो यहाँ क्या बच जाएगा, पंद्रह बराबर डी टू। तो डी टू बराबर क्या हो जाएगा, डी टू बराबर हो जाएगा पंद्रह, ठीक है। तो बीस व्यक्ति मिलकर किसी कार्य को तीस दिन में पूरा करते हैं, तो चालीस व्यक्ति उस कार्य को कितने दिन में कर देंगे, पंद्रह दिन में कर देंगे। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, अजय किसी कार्य को चौबीस दिन में कर सकता है, जबकि सचिन उसी काम को बारह दिन में कर सकता है। दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में कर सकते हैं, ये ज्ञात करना है। तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। देखिए दोनों की कार्य क्षमता अलग अलग है, एक चौबीस दिन में पूर्ण करता है कार्य और एक बारह दिन में, ठीक है। तो इन दोनों का एलसीएम निकाल लेते हैं। एलसीएम कितना आ जाएगा, चौबीस और बारह का एलसीएम कितना होता है, चौबीस होता है, ठीक है। अब यहाँ पर निकालते हैं अजय की कार्य क्षमता, अजय की कार्य क्षमता बराबर क्या हो जाएगा, एलसीएम कितना आया है चौबीस भागित अजय की कार्य क्षमता क्या है चौबीस बराबर चौबीस एकम चौबीस, ठीक है। अब सचिन, सचिन की कार्य क्षमता बराबर चौबीस, ये एलसीएम वाला चौबीस भागित कार्य क्षमता कितनी है इसकी बारह दिन, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, बारह दूनी चौबीस, दो आ जाएगा, ठीक है। अब दोनों की कार्य क्षमता को जोड़ देते हैं, अजय धन सचिन की कार्य क्षमता बराबर कितना हो जाएगा, एक धन दो बराबर तीन हो जाएगी, ठीक है। तो देखिए क्या होता है, समय ज्ञात करना है कि दोनों मिलकर कितने दिन में कार्य करेंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा समय बराबर कार्य बटे दोनों की दोनों की कार्य क्षमता। कार्य कितना है चौबीस, एलसीएम चौबीस आया था, बटे दोनों की कार्य क्षमता कितनी है तीन है, और ये कार्य टोटल कितना था चौबीस, ठीक है। तो देखिए तीन से चौबीस को काटते हैं, कितनी बार कटेगा, तीन आठे चौबीस, आठ बार कटेगा, ठीक है। तो आठ दिन आ जाएगा इसका आंसर, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर है, अठारह व्यक्ति किसी कार्य को पाँच दिन में पूरा कर सकते हैं, तो उस कार्य का दोगुना कार्य नौ व्यक्ति कितने दिन में पूरा करेंगे? ठीक है, तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। देखिए, अठारह व्यक्ति, अठारह व्यक्तियों द्वारा किया गया कार्य बराबर क्या हो जाएगा, अट्ठारह गुणा कितने दिन तक काम करे, पाँच दिन तक। ठीक है, अट्ठारह गुणा पाँच कितना हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा। ठीक है, कुल कार्य कितना हो गया, नब्बे हो गया। ठीक है, तो अब इसका दुगना करना है। क्या कह रहा है, उस कार्य का दोगुना कार्य नौ व्यक्ति कितने दिन में करेंगे, तो कुल कार्य नब्बे था, उसमें दो का गुणा कर देंगे तो कार्य कितना हो जाएगा, दुगना हो जाएगा, मतलब एक सौ अस्सी हो गया। ठीक है, अब क्या निकालना है, कितने दिन में करेंगे, तो फिर से समय बराबर क्या हो जाएगा, कुल कार्य बटे व्यक्ति। ठीक है, नौ व्यक्ति दुगने कार्य को कितने दिन में करेंगे, नौ से काटते हैं इसको, नौ दूनी अठारह और शून्य। ठीक है, तो कितना आ जाएगा, बीस। ठीक है, तो बीस इसका आंसर हो जाएगा। मतलब अठारह व्यक्ति किसी काम को पाँच दिन में पूरा करते हैं तो उसी कार्य का दोगुना कार्य नौ व्यक्ति कितने दिन में पूरा कर देंगे, बीस दिन में पूरा कर देंगे। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।